नमस्कार, एस्ट्रो इनसाइट्स विद ऋचा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर ऋचा शुक्ला। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण युति के विषय में बात करूंगी। मैंने एक पूरी ऑलमोस्ट सीरीज़ है, बहुत सारे कंजंक्शंस के विषय पर मैं बात कर चुकी हूं और आप लोगों ने उन वीडियोस को बहुत सराहा भी है, क्योंकि ये सच बात है कि जब कभी भी हम ज्योतिष सीखते हैं, देखते हैं, जानना चाहते हैं, तो फिर ये एक बहुत बड़ा प्रश्न होता है कि अगर एक ही घर में दो या उससे ज़्यादा ग्रह बैठ जाएं तो उसके फल को कैसे पढ़ा जाए। देखिए, तीन और चार ग्रहों के कंजंक्शन यहाँ पर नहीं एक्सप्लेन किए जा सकते। वो कभी जब आप आ, हमसे ज्योतिष अगर सीखेंगे, अगर मैं शुरू करूँगी पढ़ाना तो आपको एक्सप्लेन करूँगी। लेकिन कंजंक्शन का मतलब है फ़िलहाल दो ग्रहों का, एक के साथ दूसरा। तो अगर इसके साथ हम इतना भी समझने लगते हैं तो हम ज्योतिष को बहुत अच्छा समझ जाते हैं। आज किस ग्रह युति की बात मैं करूंगी, वो बहुत बड़े ग्रह हैं, सूर्य और चंद्र। सूर्य और चंद्र की युति क्या दिखलाती है, क्या बतलाती है? सूर्य और चंद्र की युति को अमावस्या भी कहते हैं, क्योंकि जिस दिन सूर्य और चंद्रमा एक साथ होते हैं उस दिन अमावस्या होती है। अब आपकी कुंडली में अगर थोड़ा या प्रतिपदा होगी, अमावस्या ना हो तो प्रतिपदा होगी, लेकिन अगर कंजंक्शन है, डिग्री के हिसाब से पता चल जाएगा, तो यानी कि अमावस्या या प्रतिपदा के आसपास का ही आपका जन्म है। अब अमावस्या का नाम सुनते ही आप लोगों के दिमाग में आ जाता है कि ये एक बहुत बुरा कॉम्बिनेशन है, चंद्रमा अमावस्या में हो गया, बिल्कुल खराब हो गया। और मेरा काम यहाँ पर यही है कि आपको आपके जो भी एजम्पशंस हैं या जो आपकी पूर्वाग्रह हैं, जो आप पहले से सोच कर बैठे हैं, उसको एक नया स्वरूप देना है। क्योंकि जब आप जीवन को समझना चाहते हैं, ज्योतिष को समझना चाहते हैं, तो आपको एक तार्किक बुद्धि अवश्य रखनी होगी। चाहे वो आप ज्योतिष सीखने के लिए कर रहे हो, चाहे अपनी कुंडली को देख रहे हो। आप से किसी ने कहा कि भाई आपका तो अमावस्या का जन्म है और आपने रोना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता। जैसा कि मैं अस्त ग्रहों के विषय में मैंने एक वीडियो बनाया था, जिसका भी नाम मैं लेती हूँ अपने वीडियो में, जिस वीडियो का उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में देने का प्रयास करती हूँ। तो अस्त ग्रहों के वीडियो में मैंने एक बात कही थी कि सूर्य के साथ जो ग्रह भी अस्त भी हो जाता है तो वो भी उसका प्रभाव भी सूर्य देते हैं। तो इस सिद्धांत को कभी मत भूलिए।
अब बात यह होती है कि भाई चंद्रमा क्योंकि मन का कारक है, ये भी मत भूलिए कि चंद्रमा सूर्य से ही प्रकाशित है, क्योंकि जब वो सूर्य के साथ आ जाता है तो उसका कोई अस्तित्व तो नहीं रहता, तभी तो अमावस्या हो जाती है, अंधकार में चला जाता है वो। लेकिन क्योंकि जो प्रकाश देने वाला ग्रह है वो तो उसके साथ ही बैठा हुआ है, तो चंद्रमा और सूर्य की युति को आप इस तरह भी समझ सकते हैं कि ऐसे लोग थोड़े से इच्छा शक्ति में कभी-कभी कमजोर होते हैं, क्योंकि चंद्रमा वहां पर दिख नहीं रहा है, बिल्कुल काला है, छुप गया है सूर्य के प्रकाश में। तो मन से कभी-कभी या इच्छा शक्ति से कभी-कभी थोड़े से कमजोर होते हैं। लेकिन अगर, क्योंकि सूर्य आत्मा है, सूर्य सर्वाधिक प्रकाशित ग्रह है, सूर्य राजा है, तो अगर सूर्य और ये जो कंजंक्शन है, अगर ये मित्र राशियों में बना हुआ है, जैसे कि ये मंगल की राशियों में हो, ये सूर्य की अपनी राशि में हो, ये चंद्र की अपनी राशि में हो, मंगल की राशि में हो, तो ये कंजंक्शन कमजोर नहीं होता, बली युति मानी जाती है इसको। बली मतलब पावरफुल। ऐसे लोग अपने जीवन में बड़े अचीवमेंट्स पा सकते हैं। केवल और केवल आपको देखना ये होता है कि चंद्रमा और सूर्य, अगर माना कि एक लग्न का स्वामी है और दूसरा दूसरे घर का स्वामी है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर एक सातवें का मालिक है और एक आठवें का मालिक है, क्योंकि ये तो आपस ही में पास ही पास होंगे ना हमेशा, चार और पांच नंबर तो, तो मतलब अगर ये सप्तमेश और अष्टमेश हैं और इनकी युति है तो फिर आपको हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स दे सकते हैं ये। अगर ये लग्न, लग्नेश और द्वितीयेश हैं तो भी हेल्थ रिलेटेड थोड़ी से इशू दे सकते हैं, लेकिन सच मानिए आपको धन की दृष्टि से बहुत सबल बना देंगे। इसी तरह अगर ये पांच और छह के मालिक हैं, माना पांचवें और छठे घर के मालिक हैं, तो ये संतान से रिलेटेड कुछ कष्ट दे सकते हैं। हो सकता है कि आपको कोई रोग, अ, ऐसा मिल जाए या संतान से रिलेटेड कोई इशू हो सकता है। मतलब आपको ये देखना होगा कि सूर्य और चंद्र किन स्थानों के मालिक हैं।
पहली चीज। दूसरा ये कि ऐसे व्यक्ति को अगर अपने जीवन में किसी मेंटोर का, किसी गुरु का, पिता का इस तरह का अगर सहारा मिल जाता है या कोई उनकी इच्छा शक्ति को बढ़ाने वाला मिल जाता है तो ये लोग बड़े अचीवर्स होते हैं। इनके अंदर बहुत अच्छी मनोवैज्ञानिक क्षमता होती है। ये भी लोगों के मन की बात समझ सकते हैं। सच मानिए कि चंद्रमा अस्त होते, मतलब अस्त से मतलब है अमावस्या का चंद्रमा होते हुए भी आत्मा तक का रहस्य ये जान सकते हैं ऐसे सूर्य और चंद्र की युति वाले लोग। मनोविज्ञान के बहुत बड़े पारखी हो सकते हैं, साइकोलॉजिस्ट हो सकते हैं, रिसर्च ओरिएंटेड पर्सन हो सकते हैं, समाज के लिए काम करने वाले हो सकते हैं, अपनी माता को बहुत सपोर्ट करने वाले हो सकते हैं। अब आप कहेंगे ऐसा कैसे, चंद्रमा तो बिल्कुल वहां पर खराब था, क्योंकि सूर्य चंद्रमा के साथ है और ये आपस में मित्र हैं। बस कंजंक्शन को समझना है तो देखना ये होगा कि ये मित्र जो सूर्य और चंद्र की मित्र राशियां हैं, अगर इनमें ये कंजंक्शन होगा तो अच्छा होगा। अगर ये कंजंक्शन शत्रु राशियों में होगा या फिर सूर्य और चंद्र खराब स्थानों के मालिक होंगे, तब फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, खास करके आपकी इच्छा शक्ति में, या फिर जो भी दूसरा, जैसे कि जो चंद्रमा जिस स्थान को रूल करेगा उससे रिलेटेड कुछ इश्यूज आपको आ सकते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इस कंजंक्शन का मतलब आपकी कुंडली में अमावस्या का दोष और बहुत पता नहीं क्या-क्या नाम दिए जाते हैं, ऐसा नहीं होता। इसका मतलब है कि हर पंद्रह दिन में जो लोग पैदा हुए हैं, तो यानी वो तो बिल्कुल बेचारे किसी भी काम के नहीं रहे, क्योंकि हर पंद्रह दिन में अमावस्या आती है, तो हमारी आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन इसमें होगी। एवरी मंथ ये होता है। तो ये कंजंक्शन खराब नहीं है, पहली बात। बड़ी मानसिक ताकत आपको, आत्मिक ताकत बहुत देता है, मतलब आत्मा का बल बहुत देता है। मानसिक ताकत कम होती है। मैं आपको समझाऊं मानसिक और आत्मिक में फर्क क्या होता है। मतलब आत्मा यानी कि इंट्यूशन, ये धीरे-धीरे अपने इंट्यूशन पर काम करके बहुत बड़े बन जाते हैं। इच्छा शक्ति में क्योंकि दुर्बल होते हैं थोड़े से चंद्रमा की वजह से, पर अगर एक बार ये ठान लें, इनको कोई मेंटोर मिल जाए, कोई गुरु मिल जाए, कोई रास्ता दिखाने वाला मिल जाए, दे कैन डू वंडर्स, क्योंकि इनके पास आत्मशक्ति बहुत होती है। इनको पता है कि ये कर सकते हैं, इनको पता है कि ये पा सकते हैं। मैंने बहुत बड़े-बड़े अचीवर्स इस, अ, अमावस्या के मतलब यानी सूर्य और चंद्र के कॉम्बिनेशन में देखे हैं। बड़े-बड़े समाज सुधारक, बड़े-बड़े मनोवैज्ञानिक इस कॉम्बिनेशन में पैदा होते हैं।
अचीवर्स। सूर्य और चंद्रमा ग्रहों की हायरार्की में, यानी कि जो उनका मंत्रिमंडल है उसमें राजा और रानी हैं। अगर इन दोनों ग्रहों का साथ होगा तो आप जीवन में अवश्य ऊपर जाएंगे, आप समाज में प्रशंसनीय हो सकते हैं, आपको सरकारी लाभ भी मिल सकते हैं। जैसे कि अगर माना आपका वृश्चिक लग्न है, एक एग्जाम्पल है, सूर्य और चंद्र आपके नवें और दसवें घर के मालिक बन जाते हैं। अब अगर इनका कंजंक्शन लग्न में हो जाए तो सच मानिए कि आपकी उन्नति निश्चित है, क्योंकि नाइन्थ और टेंथ के मालिक एक साथ जो हैं वो लग्न में बैठ जाएंगे, राजयोग का निर्माण कर देंगे। मैंने कहा ना, दो ही ग्रह हैं जो राजसिक ग्रह हैं, राजा और रानी। बाकी मंत्री हैं, गुरु हैं, सेनापति हैं, जो भी हैं, लेकिन ये दोनों बहुत पावरफुल प्लैनेट्स हैं। पॉलिटिक्स में सक्सेस हो, समाज में बड़ा नाम हो, सफलता हो, ये कॉम्बिनेशन एक बड़ा कॉम्बिनेशन है। कई बार ऐसे लोगों को मैंने ये ज़रूर देखा है कि ये अपनी कैपेबिलिटीज़ पर डाउट करते हैं, थोड़े अंतर्मुखी हो सकते हैं, मतलब ये बाहर जाकर काम करने में उतना पसंद नहीं करते जितना कि ये अंदर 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 काम करके फिर कहते हैं ना, दे वर्क साइलेंटली, और इनकी सक्सेस जो है वो बोलती है। ये इस तरह के लोग होते हैं कि चुपचाप अपने मन से काम करते चले जाते हैं और फिर एक दिन इनकी सक्सेस जो है वो सबको दिखाती है कि अरे वाह। तो भाई बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। लेकिन अगर ये कॉम्बिनेशन कंजंक्शन शत्रु माना शनि की राशि में है और ये ग्रह जो हैं वो माना छठे सातवें के मालिक हैं या सातवें आठवें के मालिक हैं, तो फिर आपके लिए थोड़ी सी दुविधा की स्थिति हो जाएगी, क्योंकि चंद्रमा शनि की राशियों में वैसे ही वीक होता है, फिर अमावस्या का भी हो जाए तो थोड़ी मुश्किल आ जाती है। पर जैसे कि यहाँ पर भी एक करेक्शन कर दूं आप लोगों के लिए कि अगर ये कंजंक्शन वृषभ में है, वृषभ राशि में है, तो ये कंजंक्शन अच्छा है, भले ही शुक्र उनके मित्र नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ चंद्रमा उच्च का होता है तो ये कंजंक्शन अच्छा है। वहीं पर अगर ये कंजंक्शन तुला में होगा, जो कि शुक्र उनके एनिमी हैं और सूर्य नीच के होते हैं, तो ये शुक्र की दो राशियां वृषभ में ये कॉम्बिनेशन अच्छा फल देगा, वहीं तुला को थोड़ा सा वीक फल देगा। आपके जीवन में स्ट्रगल का पार्ट यानी आपके अंदर आत्मिक और मानसिक दोनों बल कम हो सकते हैं, क्योंकि सूर्य नीच का हो गया, चंद्रमा अमावस्या में है। पर अगर मेष में है तो सूर्य उच्च का हो जाएगा, वृषभ में है सब बढ़िया। तो आप इस तरह से इस कंजंक्शन को समझेंगे।
किसी भी कंजंक्शन को आंख बंद करके एक नाम से समझकर पकड़कर ना बैठ जाएं। ये भी सोचें कि उसके साथ और कितने तत्व जुड़े हुए हैं। जैसे कि मैंने आज आपको बताया कि ये राजा और रानी हैं मंत्रिमंडल के, तो इनका कंजंक्शन बुरा कैसे हो सकता? हाँ, ये जरूर है क्योंकि राजा और रानी है तो क्या आत्मा और मन के बीच में ना टसल चल सकती है। मन कह रहा है ऐसा काम कर लो, आत्मा कह रही नहीं ये गलत है, ऐसा नहीं। तो एक रस्साकशी जो है अंदरूनी वो चलती रहती है ऐसे लोगों के मन में, और वो भी मन और आत्मा की लड़ाई में। मन कहता है कि आराम कर लो, आत्मा कहती है काम नहीं करोगे तो प्रसिद्ध कैसे होगे। इस तरह का एक टसल यानी कि आंतरिक अंतर्द्वंद तो चलता है, लेकिन अगर ये सूर्य से प्रभावित कार्यों को करना पकड़ लें, क्योंकि सूर्य बली है ना, सूर्य चंद्रमा को दबा रहा है, तो फिर अच्छे रिजल्ट्स आ जाते हैं। अंतर्द्वंद अवश्य चलता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इच्छा शक्ति की भी थोड़ी कमी मैंने देखी है, लेकिन अगर एक बार इन लोगों ने अपने जीवन पर की गति पर नियंत्रण पा लिया, अपनी आत्मा को ऊंचा कर लिया, तो इनकी सक्सेस कोई नहीं रोक सकता रोक सकता। ये थी मेरी एनालिसिस सूर्य और चंद्र की युति पर। अगर आपकी कुंडली में है, आपके मित्रों की कुंडली में है, देखिए, लगाइए, तर्क वितर्क कीजिए, कमेंट सेक्शन में बताइए किस तरह की बातें आपको इस कंजंक्शन में देखने को मिलती हैं। धन्यवाद। अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे इस चैनल को। धन्यवाद।